दोस्तन वश्कार मैं रम्मु सिंग, 31 मई तक रहेगा लागडाउन, घवडाईये नहीं, इससे भी आगे बढ़ाया जा सकता है, ग्रे मंत्राले भारत सरकार ने एक आदेश जारी किया है और यह आदेश 31 मई 2021 तक प्रभावी रहेगा, आदेश में साब कहा गया है कि COVID-19 प्रवंधन के लिए राष्टी निर्देशों का देश वर्मे सक्ति से लगातार अनुपालन किया जाएगा, यह खबर वोपाल समाचार ने प्रमुक्ता से प्रकाशित की है, स्वास्त और परिवार कल्यान मंत्राले ने भी एक आदेश में साब किया है, एक सक्ता में जो भी जाच होगी, उनमें अगर दस प्रत्सत पाजेटिव केस पाए जाएंगे या इस से अधिक, दूसरा जहांके भी अस्पतालों के बेड साथ प्रत्सत से ज़्यादा मरीजों से भरे होंगे, तो वहाँ पर सघन और इस्थानी इस्तर पर रोग थाम के उपायों को लागू करने पर विचार होगा, विचार करना चाहिए, दोस्तों एक बहुत ही चतुराई भरे अंदाज में इस बार लागडाउन लगाया जा रहा है, इसको आप समझने का प्रयास करिए, ना केंदर सरकार कुछ बोल रही है, ना राज सरकार कुछ बोल रही है, चूँकि लागडाउन के बाद सरकार के उपर सीधा आरोप लग रहा है, जो रोज खाने और रोज कमाने वाले हैं, वो कहा जाएं, और जिन पर पुलिस डंडे बरसा रही है, जो मजबूरी में, छतरपुर का एक केस देख लीजे, वो आदमी आक्सिजन सिलेंडर के लिए कहीं जा रहा था, और पुलिस में उसके साथ बिरहमी से मार पीट कर दी, इन लोगों में जब आक्रोस व्याप्त होता है, तो सरकार अपना पला जाड़ देती है, सरकार कहती है कि कलेक्टर ने आदेश दिया है लागडाउन का कलेक्टर जाने, सरकार ने अपना पला जाड़ते हुए, जनता को अपने हाल पर मरने के लिए छोड़ दिया है, और सारी विवस्ता थोप दी है कलेक्टर की कुरसी पर, इस्थानी जिला प्रसासन जाने वह कैसे क्या करेगा, अभी अभी ख़बर आ रही है जवलपुर से, कि जवलपुर में दस मई तक लागडाउन बढ़ा दिया गया है, अब यह एक तरह से आप इसारा समझिए, अभी जवलपुर के बाद चार जिले और फिर तीन जिले और ऐसे करके, एक मई को, आज एक मई है, एक मई से यह लागडाउन बढ़ता हुआ, दस मई तक जाएगा, जैसे ही दस मई की और हम बढ़ेंगे, वैसे ही कोई जिले का कलेक्टर 15 मई, 17 मई कर देगा, यू करते करते हम पूरा मई लागडाउन में रहेंगे, ग्रह मंत्राले के इस आदेश के अनुसार हो सकता है, कि मई से भी आगे लागडाउन बढ़े,